Congress कार्य समिति ने Congress अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी द्वारा महासचिव संगठन को लिखे गए पत्र एवं कुछ Congress नेताओं द्वारा Congress अध्यक्षा को लिखे हुए पत्र का संज्ञान लिया। CWC ने इन पत्रों पर गहन विचार विमर्श किया एवं विस्तृत चर्चा के बाद निम्नलिखित निष्कर्ष निकाले। पहला, पिछले छह महीनों में देश पर अनेकों विपत्तियां आई हैं। देश के सामने आई चुनौतियों में नंबर एक, कोरोना महामारी है जो हजारों जिंदगी ले चुकी है। नंबर दो, तेजी से गिरती अर्थव्यवस्था व आर्थिक संकट। नंबर तीन, करोड़ों रोजगारों का नुकसान एवं बढ़ती गरीबी। तथा नंबर चार, चीन द्वारा भारतीय सीमा में घुसपैठ व कब्जे के दुस्साहस का संकट है। दूसरा, इस चुनौतीपूर्ण समय में सरकार की हर मुद्दे पर संपूर्ण विफलता को उजागर करने व विभाजनकारी राजनीति एवं भ्रामक प्रचार प्रसार का पर्दाफाश करने वाली सबसे ताकतवर आवाज श्रीमती सोनिया गांधी और श्री Rahul Gandhi की है। प्रवासी मजदूरों की समस्याओं पर श्रीमती सोनिया गांधी के सटीक सवालों ने भाजपा सरकार की जवाबदेही सुनिश्चित की। श्रीमती सोनिया गांधी ने सुनिश्चित किया कि Congress शासित राज्यों में कोरोना महामारी को प्रभावशाली तरीके से संभाला जाए तथा स्वास्थ्य सेवाएं व इलाज समाज के हर वर्ग को उपलब्ध हो सकें। उनके नेतृत्व ने उच्च पदों पर बैठे लोगों को झझकोरा भी और सच्चाई का आईना भी दिखाया। श्री Rahul Gandhi ने भाजपा सरकार के खिलाफ जनता की लड़ाई का दृढ़ता से नेतृत्व किया। Congress के हर आम कार्यकर्ता की व्यापक राय व इच्छा को प्रतिबिंबित करते हुए Congress कार्य समिति की यह बैठक श्रीमती सोनिया गांधी एवं श्री Rahul Gandhi के हाथों व प्रयासों को हर संभव तरीके से मजबूत करने का संकल्प लेती है। CWC की स्पष्ट राय है कि इस महत्वपूर्ण मोड़ पर पार्टी एवं उसके नेतृत्व को कमजोर करने की अनुमति न तो किसी को दी जा सकती है और न किसी को दी जाएगी। आज हर कांग्रेसी कार्यकर्ता एवं नेता की जिम्मेदारी है कि वे भारत के लोकतंत्र, बहुलतावाद व विविधता पर मोदी सरकार द्वारा किए जा रहे कुत्सित हमलों का डटकर मुकाबला करें।